सब्सक्राइब कीजिए techno vikash चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों, क्या आपको पता है कि हम लोग जिस तरीके से अपने फ़ोन के ऑपरेटर को चेंज कर सकते हैं मोबाइल पोर्टेबिलिटी के माध्यम से, उसी तरीके से हम लोग अपना गैस कनेक्शन को भी चेंज कर सकते हैं। एलपीजी गैस कनेक्शन का पोर्टेबिलिटी प्रोसीजर शुरू हो गया है। यानी सपोज कर लीजिए आपका गैस कनेक्शन जो है वो एचपी का है और आपके शहर में इसके तीन डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, तो उसी तरीके से आपके शहर में भारत गैस के भी बहुत सारे Distributor होंगे, इंडियन गैस के भी बहुत सारे Distributor होंगे, उसी तरीके से एलपीजी के होंगे और फिर एचपी के भी होंगे। तो अब यदि आप चाहें तो मेरे स्क्रीन पे जो भी आपको लोगो दिख रहे हैं, इनमें से किसी के भी पास अपना गैस कनेक्शन जो है वो ट्रांसफर करा सकते हैं टोटली ऑनलाइन। आपको अपने एग्जिस्टिंग Distributor के ऑफिस जाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं प्रोसेस जो है वो क्या है और समझाते हैं क्या-क्या करना होगा आपको। अगर आपका कनेक्शन जो है वो Indane का है तो यहाँ पे आप इस पेज पे विजिट करके देख सकते हैं। आपको बस इस फॉर्म को जो है वो फिल करना होगा। उसी तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर एचपी का है तो आपको कस्टमर नंबर आपको यहाँ पे डालना होगा, लोकेशन वाइज या नेम वाइज आपको सर्च करना होगा और सर्च करने के बाद Distributor का नाम डाल करके और सर्च करना होगा और उसके बाद आपको एक लॉगिन आईडी बनाना होगा, जिसके माध्यम से क्या होगा कि आप अपना कनेक्शन को है जो वो ट्रांसफर कर सकते हैं। और उसी तरीके से आपको यहाँ पे भारत गैस दिख रहा है, उसी तरीके से आपको यहाँ पे कंज्यूमर नंबर देना होगा और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो है वो इनपुट करना होगा और ओके करना होगा। और ओके करने के बाद आपका जो एक बेसिक डिटेल्स जो है भारत गैस के पास आपका, वो आपको यहाँ पे शो करेगा। आप चाहे तो उसमें इवेंट चेंज कर सकते हैं जो भी आपको चेंजेस करने हैं। और इसकी लिंक जो है दोस्तों मैंने वीडियो के नीचे प्रोवाइड कर दिया है, आप डायरेक्ट उस पर क्लिक करके और अपना जो गैस एजेंसी है वो चेंज कर सकते हैं। आपका एग्जिस्टिंग कनेक्शन जो भी कंपनी के पास है उस वेबसाइट पे जाइए। तो इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना होगा कि रजिस्ट्रेशन करना होगा आपको इस इनके साइट पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको पूछा जाएगा कि आपका स्टेट क्या है, उसी तरीके से डिस्ट्रिक्ट क्या है, Distributor आपका कौन है। जैसे ही आप ये सब फिल करेंगे तो यहाँ पे आपको शो करेगा। उसी तरीके से आपका एक कंज्यूमर नंबर होगा वो यहाँ पे डालना होगा, और नहीं तो 17 डिजिट का एलपीजी आईडी जो है वो यहाँ पे आपको डालना होगा। उसी तरीके से यूज़र नेम, ईमेल आईडी, और ईमेल आईडी जो है वो हमेशा ध्यान से डालें क्योंकि आपका जो कंफर्मेशन कोड है, कंफर्मेशन लिंक जो है वो आपके आईडी पे जाएगा और वही कंफर्मेशन लिंक पे क्लिक करने के बाद आपका जो ये रजिस्ट्रेशन पेज है वो वैलिड होगा। ठीक है, तो उसी तरीके से यहाँ पे अगर लैंडलाइन नंबर है तो वो डाल दें, नहीं तो यहाँ पे मोबाइल नंबर डालें ही डालें। उसके बाद नीचे है passport number, PAN number, ration card number, अगर आपके पास राशन कार्ड नंबर है तो यहाँ पे डाल दें और नहीं है तो छोड़ दें। और उसी तरीके से driving licence, Aadhaar card number, और यहाँ पे जो है इसके बाद आपको ये कैप्चा है जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है वैसे एंट्री करना होगा और एक्सेप्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबमिट कर दें आप। और इससे होगा क्या कि आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। लॉगिन करने के बाद हर कंपनी के अलग-अलग प्रोसेस हैं और उसके बाद आपको वहाँ पे सारे डिस्ट्रीब्यूटर्स जो है वो दिखाई देंगे और Distributor के नाम के साथ उसका रेटिंग भी दिखाया जाएगा, कस्टमर ने रेटिंग क्या दी है और डिलीवरी कैसी है उसके बाद फिर जो फाइव स्टार है, अच्छे स्टार की रेटिंग दिखाए जाएंगे। आप उनमें से किसी एक को सेलेक्ट करके सबमिट कर दीजिए और फाइनली आपके मेल पे एक लेटर आएगा, एक ईमेल आएगा। उसे कुछ नहीं करना है, सिंपली उसे प्रिंट कर लें और लेकर के जाना होगा आपके नए Distributor के पास जिसे आप लेना चाहते हैं। लेकिन देख लीजिए यहाँ पे सपोज कर लीजिए कि आप अगर Distributor चेंज कर रहे हैं विद इन ए कंपनी, तो मतलब इंडियन टू इंडियन, जैसे कि आपके शहर में आप तीन चार जो है वो इंडियन के हैं और आपके घर के नज़दीक वाला जो है आप वहाँ कराना चाहते हैं, तब तो ठीक है, ये प्रोसेस जो है वो ऑनलाइन ही हो जाएगा। लेकिन अगर सपोज कीजिए कि आपके शहर में अगर आप चाहते हैं कि इंडियन टू एचपी या भारत गैस ट्रांसफर करना, तो इस केस में क्या होगा कि आपको जो है वो आपका जो मौजूदा कंपनी आपने जहाँ से गैस लिए रखा है तो वहाँ पे आपका जो सिलेंडर है उसे लौटाना होगा और उसके बाद वो सिक्योरिटी मनी जो है वो आपको वापस कर देंगे। आपको जो मेल आएगा उसको प्रिंट करने के बाद और सिक्योरिटी मनी लेने के बाद आपको नए कनेक्शन जहां से भी आपको लेना है, जैसे कि आपने इंडियन टू एचपी गया या फिर आप इंडियन टू भारत गैस जाना चाहते हैं, तो सिंपली आपको भारत गैस के पास जाना है और वो सिक्योरिटी मनी जो है वो आपके डॉक्यूमेंट्स के साथ जमा करना है, तो आपका काम जो है वो पूरा हो जाएगा और वहां से आपको जो है न्यू सिलेंडर इशू कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इतनी सी प्रोसेस है, अगर आप ये कर पाते हैं तो आप अपना जो गैस कनेक्शन है वो ट्रांसफर कर सकते हैं एक कंपनी से दूसरे कंपनी के पास। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस मैं यही इसी पे बात करने वाला था। I hope सारा प्रोसेस जो है वो आपको समझ में आ गया होगा, आपको ये वीडियो जो है वो पसंद आया होगा और आप इस वीडियो को लाइक करेंगे। तो मिलता हूँ दोस्तों नए वीडियो में नई टिप्स और टेकी न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.
Subscribe कीजिए techno vikash चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।